नमस्कार दोस्तों, bpsc tre 3 के छात्र इस बात को लेकर परेशान हैं कि अब हमारा रिजल्ट कब आएगा और क्या कुछ इसमें हो रहा है। बहुत सारे छात्रों के मन में जैसे ही देरी हो रहा है रिजल्ट में, उनके मन में बहुत सारे सवाल आ रहे हैं कि क्या कोई धांधली सेटिंग तो नहीं की जा रही है रिजल्ट में। पहले देखा जा रहा था टीआरई 2 में कि जैसे ही छात्र परीक्षा देकर रूम पर जा रहे थे, Answer Key दे दिया जा रहा था, मतलब दनादन एकदम ऐसा प्रोसेस था। तेजस्वी यादव भी बोल रहे थे कि फटाफट वाली चल रही है, वैकेंसी में कोई आया, आज वैकेंसी आया, कल एग्जाम हुआ, परसों रिजल्ट जारी कर दिया जा रहा, वो सिस्टम था। लेकिन इस बार कुछ ज्यादा ही देरी हो रही है। बहुत बार छात्रों को उम्मीद दिखा कि कल Answer Key आएगा, परसों Answer Key आएगा, रिजल्ट आएगा, लेकिन आ नहीं रहा है। चल क्या रहा है? आंदोलन हुआ वन कैंडिडेट वन रिजल्ट को लेकर, डोमिसाइल को लेकर, बहुत सारे मांग को लेकर छात्र आवाज उठा रहे हैं, लेकिन क्या कुछ होगा इन छात्रों का, सारी चीजों पर बात करेंगे। अभी हमारे साथ नवीन सर हैं। सबसे पहले सर स्वागत है आपका।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
Sir, one candidate one result को लेकर के बहुत सारी मांग को लेकर छात्र आंदोलन भी किया, बीपीएससी गेट भी गए हुए थे और बहुत सारा लाठियां भी खाए सर, लेकिन परिणाम कुछ दिखता नहीं मिल रहा है। मतलब डोमिसाइल पर कोई बात नहीं हो रही है, वन कैंडिडेट वन रिजल्ट की कोई चर्चा नहीं है। क्या ये सब लागू होने वाला भी है? रिजल्ट में इतना देरी क्यों हो रहा है जब इन सब चीजों पर कोई कार्रवाई ही नहीं हो रही है तो?
एक्चुअली मैं वास्तविक में आप बोलेंगे तो अब इन सब बातों पर डिस्कस करने का भी मन नहीं होता है, क्योंकि आप देखें कि लगातार वीडियो पे वीडियो कितने सा कितनी वीडियो इस पर बन गई होंगी, लेकिन
हम्म। और ऐसा भी नहीं है कि आयोग नहीं देखता है वीडियो।
निश्चित रूप से देखता है। इस सब पॉलिटिकल ड्रामा है, आप साफ इसको समझिए।
हम्म।
वन कैंडिडेट वन रिजल्ट से सरकार को क्या फायदा है, आप यूं समझिएगा।
हम्म।
क्यों वो विद्यार्थी के बात को मानेगी? क्योंकि वो पहले से ही मंशा गड़बड़ है, क्योंकि पूरी सीट उनको भरना ही नहीं है।
हम्म।
आप टीआरई 1 का उदाहरण ले लीजिए, 35 से 40% सीट वैकेंट रह गया। टीआरई 2 का उदाहरण ले लीजिए, 1,20,000 में से 95,000 सीट भरा गया, पैंतीस से चालीस हजार, पैंतीस से चालीस परसेंट सीट खाली रह गया। और टीआरई 3 में भी कहीं ना कहीं वही चीज होना है, क्योंकि 20,000 से 25,000 सीट बचा करके अगली वैकेंसी का 1,60,000 सीट पूरा करना है। यूं समझिए, अगर वन कैंडिडेट वन रिजल्ट लागू कर देगी तो उतना आंकड़ा थोड़ा सा माइनस हो जाएगा।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं ये बातें हैं। हाँ, लेकिन जरूर पिछले आंदोलन से ये फायदा जरूर हुआ है कि सरकार पे दबाव बन रहा है। कई बार आप विधानसभा में ये मुद्दे उठ चुके हैं, खास करके डोमिसाइल वाला मुद्दा उठा, इसके बाद फिर वेरिफिकेशन प्रोसेस में बदलाव वाला मुद्दा हुआ। हमको लगता है कि वेरिफिकेशन प्रोसेस में बदलाव वाला बात में भी एक्सेप्ट हो जाए इस बार, हो सकता है, क्योंकि उसके लिए पूरी तरीके से माहौल तैयार हो चुका है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
लेकिन डोमिसाइल वाली बात पर भी आप देखें कि शिक्षा मंत्री जी का कई बार इस पर बयान आ चुका है, चूंकि लगातार कई बार विपक्ष के द्वारा इस मुद्दे को उठाया गया है और उनके द्वारा बोला गया है कि संवैधानिक दायरे में रह करके इन बातों पर आ, लगातार गंभीरतापूर्वक विचार कर रही है सरकार।
चर्चा की जाए, हाँ।
अब क्या करेगी नहीं करेगी वो तो आगे की बातें गई है, और क्या सरकार का सोच है इसके रिगार्डिंग ये सरकार तय करेगी। इसके बाद बात आती है वेरिफिकेशन प्रोसेस में बदलाव, वेरिफिकेशन प्रोसेस में बदलाव निश्चित रूप से होना ही चाहिए।
हाँ।
आप इंडिया का कोई ऐसा एग्जाम ले लीजिए कि पहले ज्वाइन कराने के बाद वेरिफिकेशन कराने का क्या मतलब है? कोई मतलब नहीं है उसका। आप पहले वेरीफाई कर लीजिए ना, अगर पहले वेरीफाई कर लेती है तो कम से कम 15,000 बच्चों का उत्थान हो जाएगा, 15,000 परिवार रोशन रहेगा। आ, क्योंकि नहीं तो 15,000 परिवार ज्वाइन करने से वंचित, 15,000 बच्चे ज्वाइन करने से वंचित रह जाएंगे, कहीं ना कहीं वो सीट बचा लिया जाएगा। लेकिन इस मामले में जो परिस्थितियां अभी बनी है, लग रहा है कि वेरिफिकेशन प्रोसेस इस बार पहले करा लिया जाएगा। देखिए आगे क्या होता है।
सर, रिजल्ट में इतना देरी क्यों हो रहा है?
अब जहां तक हाँ,
पहले देखा जा रहा था कि बहुत तेजी में रिजल्ट आ रहा था, जब तेजस्वी जी की सरकार चल रही थी, तेजस्वी और नीतीश जी की, बहुत सारे मन से भी तेजस्वी यादव बोल रहे थे कि झटाझट फटाफट पता नहीं क्या क्या बोल रहे थे, लेकिन इस बार इतना देरी क्यों हो रहा है? छात्रों के मन में भी सवाल चल रहा है कि कोई धांधली सेटिंग तो नहीं हो रहा है।
छात्रों के मन में सवाल चलना वाजिब है, क्यों नहीं चलेगी?
हम्म, हम्म,
इससे पहले टीआरई 1 देख लीजिए, टीआरई 2 देख लीजिए, स्टूडेंट एग्जाम देके घर नहीं पहुंचते थे, Answer Key आ जाता था।
आ जाता था।
जब आप आदत लगा चुके हैं, स्टूडेंट अपना माइंड मेकअप कर चुके हैं, तो इतना विलंब क्यों?
हम्म,
सारा सिस्टम वही है, सब चीज वही है, सिर्फ चेयरमैन बदले हैं, तो फिर इतना बड़ा बदलाव क्यों?
हम्म,
आ, क्या सरकार की मंशा सही है अथवा नहीं? अब स्टूडेंट इस पर प्रश्न चिन्ह उठा रहे हैं, तो स्वाभाविक है उठाना इस बात का।
हम्म,
आप ठीक है, आप कास्ट के बेसिस पर तांती तत्वा कास्ट की जो बातें अभी चल रही है उसको लेकर के पहले जो आप बता रहे थे कि 31 अगस्त तक हम एनी how result जारी कर देंगे, लेकिन उसमें कारण ये बताया गया कि रिजर्वेशन प्रोसेस में बदलाव 50% और पैंसठ प्रोसेस परसेंट वाली बात।
हम्म,
अब फिर उसके बाद आया कि नहीं, ये तांती तत्वा कास्ट के लिए 15 दिन का स्पेशल उसको मॉडिफिकेशन के लिए टाइम दिया जाए, टाइम दिया जाए।
मॉडिफिकेशन टाइम दिया गया।
तो उसको लेकर के बताया जा रहा है कि सितंबर मिड के बाद कभी भी रिजल्ट आपका आ सकता है 20 सितंबर के बाद, लेकिन 20 सितंबर के बाद भी कैसे रिजल्ट आएगा जब अभी तक आपने OMR नहीं दोबारा से फाइनल अपलोड किया है, Answer Key जारी नहीं किया है। Answer Key के रिगार्डिंग आप देख रहे हैं कितनी बार बातें फेल हो चुकी है, बताया जा रहा है कल परसों तक में Answer Key जारी कर दी जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब देखना है कि रियल में Answer Key जारी कर देती है, Answer Key से पहले उसको OMR फाइनल जारी करना चाहिए कि स्टूडेंट जिस तरीके से OMR में इस बार गड़बड़ियां थी, तो स्टूडेंट निश्चित रूप से देखना और समझना चाहेगा कि दोबारा से उस चीज को सुधारा गया कि नहीं गया। वो तो इस बार OMR दिखाने का प्रोसेस एक आ गया तो आपको पता चल पा रहा है, अब पहले क्या होता होगा ये आप समझ सकते हैं इस बात को।
हम्म, हम्म।
तो ये कई सारे छोटे-छोटे बदलाव हैं, निश्चित रूप से आयोग को उस पर ध्यान दे करके, उस पर अपना अटेंशन बढ़ा करके छात्रों के हित में जो उपयुक्त कदम हो उसको आगे बढ़ाना चाहिए।
सर, बेल्ट्रॉन को लेकर के क्या अपडेट है?
अब बेल्ट्रॉन को लेकर के क्या अपडेट रहेगी इसके बारे में भी तो कई बार देखे कि उस इंड से आया कि नहीं बेल्ट्रॉन ऐसा नहीं कर रही है, जबकि बेल्ट्रॉन ही कॉपी OMR जांच कर रही थी।
हाँ। OMR जाँच कर रही है।
तो क्योंकि देखे कि बेल्ट्रॉन जांच कर रही थी और OMR किस तरह से अपलोड किया गया, तो बड़ा सा प्रश्न चिन्ह पहले भी बेल्ट्रॉन पे लगता रहा है। लेकिन ये भी बताया जा रहा है कि पाँच लाख से अधिक कॉपी होने पर वो बेल्ट्रॉन को ही, चूंकि बिहार सरकार की वो एजेंसी है एक तरीके से, तो वहीं पर वहीं से कॉपी जांच होती है, स्कैन होती है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
इससे पहले भी बताया जा रहा है कि वहीं से हुआ था। अब देखना है कि कितनी ईमानदारी पूर्वक बेल्ट्रॉन अपनी काम को निभाती है।
सर एक चीज और है, टीआरई फोर का भी अनाउंसमेंट कर दिया गया था, स्टेट का रिजल्ट अभी पेंडिंग पड़ा है, क्या कुछ हो रहा है? मतलब टीआरई को लेकर के स्टेट वाले वो भी बहुत परेशान है, उनका भी रिजल्ट नहीं दिया जा रहा है, टीआरई थ्री वालों का रिजल्ट नहीं जारी किया जा रहा है, क्यों है?
नहीं, स्टेट का मामला समझ में नहीं आता। आप इतने दिन पहले एग्जाम ले लिए, Bihar school examination board conduct करती है एग्जाम, इतने दिन पहले ले लिए, रिजल्ट अभी तक आप क्यों नहीं दिए हैं? स्टूडेंट टेंशन में है, टीआरई फोर जिनको देना है कि कम से कम स्टेट का रिजल्ट आ जाता तो फिर हम पूर्णतया फिर तैयारी में लग जाते, क्योंकि अभी कहीं ना कहीं डाउट है कि मे बी नॉर्मलाइजेशन में भी होगा, चूंकि एक से अधिक सीटिंग में एग्जाम हुआ है, हो सकता है कि नंबर बढ़ेगा, नंबर घटेगा, क्या होगा नहीं होगा, एक कंफ्यूजन का स्थिति बना हुआ है। तो कम से कम बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड को स्टेट का रिजल्ट दे ही देना चाहिए और देना ही चाहिए, इतना विलंब क्यों? वो भी एक प्रश्न चिन्ह लगता है, कहीं वहां पर भी तो गड़बड़ियां नहीं हो रही है।
हम्म।
तो छोटी छोटी बहुत सारी बातें हैं।
आरक्षण के नियम को लेकर भी तो रिजल्ट में देरी नहीं हो रहा है सर।
आरक्षण का नियम को लेकर क्या?
मतलब बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि आरक्षण पे जो पेंडिंग चल रहा है, फिर बाद में देखा जा रहा है कि एससी एसटी को लेकर के जो डेट
खुद बीपीएससी के द्वारा ये बात बोला गया था कि पैंसठ परसेंट और पचास परसेंट रिजर्वेशन की जो बातें थी बोला गया था ये तो डेटा फीड करना एक दिन का काम है।
हम्म। हम्म।
तो जब एक दिन का काम है तो इतना विलंब क्यों? क्यों नहीं स्टूडेंट को लगेगा कि, कि कहीं इतना विलंब होने के कारण कहीं Cut Off तो नहीं बढ़ जाएगा? तो स्वाभाविक है
तो ये भी तो हो सकता है सर कि सितंबर में दोबारा से सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है, हो सकता है कि उस फैसले को उस दिन के बाद ही रिजल्ट जारी करें।
बिहार सरकार इस चीज को शिक्षा विभाग क्लियर कर दी कि वो जब उधर से डिसीजन आएगा वो अलग इशू रहेगा, उसी के हिसाब से अंतिम रूप से न्यायालय का ही बातें मान्य होगी। लेकिन पहले से क्लियर कर दी कि हम 50 परसेंट आरक्षण के आधार पर ही पचास परसेंट के रूल के हिसाब से ही हम रिजल्ट देंगे, ये क्लियर किया हुआ है।
आपको क्या लगता है कब तक रिजल्ट आ सकता है सर? क्योंकि बहुत सारा डेट पड़ा, कभी इक्कीस अगस्त, कभी तेरह अगस्त को शायद Answer किया रहा था, बहुत सारा अपडेट आते रहता है लेकिन अमल नहीं हो पाता है उस दिन पर सर। कब तक अब आशा है कि आएगा?
अगर अगर कल परसों जिस तरीके से बताया जा रहा है कि Answer Key हम देंगे, तो अगर Answer Key आ गया तो फिर उसके बाद दावे आपत्ति ली जाएंगे, फिर उसके बाद रिजल्ट पुनः तैयार किया जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो अगर सब चीज़ सही से रहा तो जाकर के आपको बीस सितंबर के बाद या सितंबर लास्ट तक में आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है, नहीं तो मैं भी अगर ज़्यादा उथल पुथल हुआ तो इसकी कोई गारंटी नहीं है।
चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आपका।
कितना मिनट में?